श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं Payal Saini अपने यूट्यूब चैनल आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ। आज की कथा में गुरुजी ने बताया है, दिवाली के दिन अखंड ज्योत दिए में और अन्य दियों में फूली या लई क्यों डाला जाता है। जब दिवाली के दिन गणेश जी की, सरस्वती जी की, लक्ष्मी जी की पूजा होती है तो शिव जी की पुत्री ज्योति अपने पुत्र सत्यवीर के साथ दिवाली की पूजा के स्थान पर विराजित होती है और जो जो फूली या लई होती है वह सत्यवीर का प्रमाण होता है। दिवाली की पूजा में सत्यवीर का होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि सत्यवीर ही तय करते हैं कि पूरे साल में हमारे घर में कितनी लक्ष्मी आएगी, इसलिए दिवाली के दियों में लई डाली जाती है। चाहे आप दिए में फुल्ली के एक या दो दाने ही डालें, पर अवश्य डालें। यदि आप दिए में लई नहीं डालते हैं तो आपकी दिवाली की पूजा अधूरी मानी जाती है। आपके घर में माता लक्ष्मी विराजित नहीं होती है। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।